Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे Cotton Textile Industry में Ahmedabad की Cotton Textile Industry. ठीक है, देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक फ्रेमवर्क बताया Cotton Textile Industry का कि Cotton Textile Industry क्या होती है, कैसे काम करती है और उससे जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स, फिगर्स, इंडिया में क्या पोजीशन है, वो सारी चीजें। अब हम पढ़ने वाले हैं स्पेसिफिकली एग्जाम्पल लेके Ahmedabad का। ठीक है, जो आपके टॉपिक में जिस तरह से टॉपिक्स दिए गए हैं हम उस तरह से एक एक चीज को पढ़ते चल रहे हैं। क्लियर? तो अब आपकी बुक में जो एग्जाम्पल दिए गए हैं Ahmedabad का, उस एग्जाम्पल के थ्रू हम समझेंगे कि Ahmedabad में कैसे Cotton Textile Industries ग्रो करिए, क्यों ग्रो करिए, सारी चीजें Ahmedabad से जुड़े हुए कुछ फैक्ट्स, ये सारी चीजें। देखिए, in Ahmedabad the industries are located on the banks of the river Sabarmati. ठीक है, तो साबरमती रिवर जो है, दो बार रिवर आ गया, तो साबरमती रिवर के बैंक पे, मतलब उस रिवर के किनारों पे बहुत सारी Cotton Textile Industries लोकेटेड है। देखो तो Ahmedabad कहाँ है? ये गुजरात है। क्लियर? अब गुजरात में भी यहां से जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निकलता है ना, तो एकदम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर है Ahmedabad. Ahmedabad में बहुत सारी Cotton Textile Industries और बहुत पुराने समय से जब हमारी कंट्री में कह सकते हैं कि Cotton Textile Industries डेवलप होना स्टार्ट हुई थी, उस समय से Cotton Textile Industries Ahmedabad में सिचुएट होना स्टार्ट हो गई थी। The first mill was established in 1859। ठीक, Ahmedabad की जो पहली कॉटन टेक्सटाइल मिल आई वो कब आई? अ, 1859 में। और कंट्री में सबसे पहली आई थी मुंबई में। ठीक है, मुंबई में भी कब आई थी? 18 डैश। ये आपका होमवर्क हो गया। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मुंबई में जो पहली कॉटन टेक्सटाइल मिल आई थी वो किस ईयर में आई थी। I hope आप लोगों ने जब लास्ट वीडियो लेक्चर देखा था तो उसे ध्यान से देखा था। अब आपको आंसर करना है। क्लियर है? अगली चीज क्या है? It is the second largest textile, uh, textile city in India. ठीक, आपके मन में एक सवाल, सेकंड लार्जेस्ट है मतलब इससे बड़ी भी एक कौन सी टेक्सटाइल सिटी है, वो कौन सी है? तो Mumbai. Mumbai is the largest textile city in India. ठीक है, तो सबसे बड़ी टेक्सटाइल सिटी अगर इंडिया में देखी जाए तो मुंबई है। मुंबई के बाद में आती है Ahmedabad. फिर भी हम क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि मुंबई में टेक्सटाइल, देखो मुंबई को तो फाइनेंशियल कैपिटल कहा जाता है। मुंबई में टेक्सटाइल एक अलग चीज हो गई, ठीक है, उसके बाद में रियल एस्टेट्स का एक अलग हो गया, उसके बाद में, अ, कह सकते हैं स्टॉक मार्केट। तो मुंबई तो मुंबई है। ठीक, हम क्या कर रहे हैं, हम टेक्सटाइल के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं, तो Ahmedabad is the second largest textile city in India. उसके बाद में ये फैक्ट ध्यान रखना है, ये फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, 1 मार्क्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है स्कूल में। कौन सा? Which city is known as the Manchester of India, या फिर Ahmedabad is also known as dash. तो Ahmedabad को मैनचेस्टर ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ये मैनचेस्टर क्या चीज है? जी हाँ, तो मैनचेस्टर यूनाइटेड, वही मैनचेस्टर यूनाइटेड जिससे पहले कभी रोनाल्डो खेला करता था। ठीक है, तो मैनचेस्टर क्या है? इंग्लैंड में एक सिटी है। ठीक है, और मैनचेस्टर में जब मैंने आपको बताया कि सबसे पहले टेक्सटाइल मिल्स कहां स्टैब्लिश होना स्टार्ट हुई थी, तो इंग्लैंड में, ब्रिटेन में जब Industries होना, एस्टैब्लिश होना स्टार्ट हुई थी तो मैनचेस्टर एक हब की तरह निकल के आया था। मतलब पहली मैकेनाइज्ड मिल्स वगैरह सब मैनचेस्टर में आई, वहां से फिर वर्ल्ड वाइड क्या होता था, मशीन मेड क्लोथ्स को बेचा जाता था। तो वो एक एग्जाम्पल हो गया। जैसे हम बोलते हैं ना कि अगला सचिन तेंदुलकर कौन बनेगा, तो जो भी बनेगा वो सचिन तेंदुलकर थोड़ी ना है, लेकिन हमने एग्जाम्पल सेट कर दिया। या फिर हम ऐसा बोलेंगे कि आपकी कॉलोनी का सचिन तेंदुलकर, आया ना समझ में, वो चीज रहती है। तो Ahmedabad को मैनचेस्टर ऑफ इंडिया क्यों कहा जाता है? क्योंकि मैनचेस्टर की सिग्निफिकेंस है, वहां से सबसे पहले textile mills, mechanised textile mills establish होना स्टार्ट हुई थी, और वही मैनचेस्टर अब कहा, मैनचेस्टर ऑफ इंडिया किसे कहा जा रहा है? Ahmedabad को कहा जाता है। ध्यान रखना क्योंकि बहुत प्रोडक्शन होता है Ahmedabad में। अगला क्या है? Ahmedabad इंजॉयज लोकेशनल एडवांटेजेस। ठीक, अब सवाल ये आता है कि चलो textile industries हमने समझ ली, सारी चीजें समझ ली, textile industries अगर Ahmedabad में बढ़ी तो क्यों बढ़ी? लोकेशनल एडवांटेजेस है इसलिए बढ़ी। जैसा लोकेशनल एडवांटेजेस हमने पिट्सबर्ग में देखे थे, जैसे लोकेशनल एडवांटेजेस हमने जमशेदपुर में देखे थे, ठीक वैसे ही लोकेशनल एडवांटेजेस हम कहां देखने वाले हैं? ठीक वैसे ही लोकेशनल एडवांटेजेस हम Ahmedabad में देखने वाले हैं Cotton Textile Industry के लिए। क्या क्या लोकेशनल एडवांटेज है? तो सबसे पहली चीज समझो कि वहां पे जो क्लाइमेटिक कंडीशंस हैं, those climatic conditions are suitable for the growth of cotton textile industries. कैसे? क्योंकि वो क्लाइमेटिक कंडीशंस में आप कॉटन ग्रो कर पाओगे, कॉटन ग्रो करोगे तभी तो Industries में रॉ मटेरियल आएगा, रॉ मटेरियल आएगा तभी Industries चलेगी। फिर अगली चीज क्या है? तो ट्रांसपोर्टेशन वेल कनेक्टेड, ठीक है। तो Ahmedabad is well connected with the neighbouring areas, market areas, सभी जगह बहुत अच्छी कनेक्टिविटी होने के कारण वहां पे ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज भी बहुत अच्छी है। हो गया दूसरा फैक्टर। और देखो लोकेशनल एडवांटेजेस क्या क्या है वहां पे, कि आजू बाजू के जो नेबरिंग एरियाज है तो वहां पे स्किल्ड और सेमी स्किल्ड लेबर्स मिल जा रहे हैं आपको। जब स्किल्ड सेमी स्किल्ड लेबर्स मिल जा रहे हैं तो वो लेबर्स आपके लिए क्या कर देंगे, काम कर देंगे। तो Industries देखो, ये ऐसी इंडस्ट्री नहीं कि यहाँ पे तगारी उठाने ले जाके बस कि कुछ भी दे दो हम तो पीठ पर रख लेंगे और काम कर देंगे आपका। यहाँ पे आपको वीविंग करते आना चाहिए, निटिंग करते आना चाहिए, बुनते आना चाहिए, डाइंग करते आना चाहिए, स्टिचिंग करते आना चाहिए, तो उसके लिए स्किल्स चाहिए रहेगी। और क्योंकि Ahmedabad के आजू बाजू के जो नेबरिंग एरियाज है तो वहां पे जो लेबर्स हैं they know how to perform these activities, they are having those skills, तो उसके चलते क्या होता है, Industries ग्रो होने में मदद मिलती है। ठीक है, तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो बताते हैं क्या कि Ahmedabad में Cotton Textile Industries अगर ग्रो करती है तो वो इसलिए करती है क्योंकि Ahmedabad में लोकेशनल एडवांटेजेस एंजॉय करता है Ahmedabad. ठीक है, Ahmedabad as a city enjoy some locational advantages due to which cotton textile industries grew over there, grew over there. ठीक है, अब आगे देखो क्या है, तो challenges faced by the Ahmedabad textile mills in recent year. अब ऐसा है कि हमने देखा Ahmedabad एक समय तक, अगर 1859 से 1950 तक भी अगर आप बोलो तो खूब ग्रो करा Cotton Textile Industry के मामले में। लेकिन फिर क्या होता है, धीरे धीरे Ahmedabad ने कुछ चैलेंजेस फेस करना स्टार्ट किए। तो और चैलेंजेस Ahmedabad ने किस सेंस में, मतलब ऐसा नहीं कि Ahmedabad को कोई लेके, कोई डंडा लेके Ahmedabad के पीछे पीछे दौड़ने चले गया।
ऐसा नहीं, चैलेंजेस इन द सेंस कि वहां की जो टेक्सटाइल मिल्स हैं तो उन टेक्सटाइल मिल्स को आ, आ, कुछ प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ी। क्या थी? Emergence of new textile centres in the country. ये एक बड़ा प्रॉब्लम हो गया कि जब तक मोनोपोली थी, मतलब आपकी कॉलोनी में जब तक एक दुकान है आपकी, खूब सामान बेचोगे आप, खूब लोगों को क्या दोगे, महंगा महंगा सामान दे दोगे, लेकिन आपकी कॉलोनी में जब दो तीन दुकानें और खुल जाएगी तो कंपटीशन बढ़ेगा, आपकी सेल्स आधी हो जाएगी, हो जाता है। तो वही चीज, emergence of new textile centres in the country. तो कंट्री में क्या है, देश में कुछ और नए टेक्सटाइल सेंटर्स आके ग्रो कर गए। जब देश में कुछ और नए टेक्सटाइल सेंटर्स, जैसे क्या हो गया आपका भी बताया, कोयम्बटूर हो गया, ठीक है, उसके बाद में लुधियाना हो गया, लखनऊ हो गया, कानपुर हो गया, तो जब कुछ नए टेक्सटाइल सेंटर्स आके ग्रो कर गए तो उसके चलते क्या हुआ, उसके चलते Ahmedabad की सिग्निफिकेंस अपने आप कम होने लगी, Ahmedabad का प्रोडक्शन कम होने लगा। फिर क्या है, as well as non upgradation of machines and technology in the mills of Ahmedabad. अब Ahmedabad में 1859 में जो बूम देखने को मिला, Industries आई और फिर वहां से बढ़ती चले गई, लेकिन अब वो Industries अब आते आते क्या हो गई है, बूढ़ी हो गई है, पुरानी हो गई है, ठीक है, क्या हो गई है, आउटडेटेड हो गई है और अपग्रेडेशन हुआ नहीं है। अब जब अपग्रेडेशन नहीं हुआ तो आपको क्या लगता है कि जो Industries बाद में लुधियाना में लगी होगी, दो साल पहले लगी होगी, उन Industries का कंपटीशन ये आउटडेटेड Industries जो Ahmedabad में उस समय बहुत पहले, पचास साल पहले, सौ साल पहले लगाई गई होगी, वो कर पाएगी नहीं। अगर वो अपग्रेड भी कर लेती अपने आप को तो फिर भी एक बात थी, लेकिन अपग्रेडेशन नहीं हो पाया, उसके चलते क्या होता है, टेक्नोलॉजी का, मशीन्स का अपग्रेडेशन नहीं हो पाया, तो Ahmedabad की मिल्स को ये चैलेंज फेस करना पड़ा। आ गया ना समझ में? तो ये हमने पढ़ा cotton textile industries in Ahmedabad. ये पूरी कहानी जो मैंने आपके साथ अभी डिस्कस करी, ये एक एग्जाम्पल था। अब दूसरा एग्जाम्पल हम कहां देखेंगे, तो वर्ल्ड में जो दूसरा एग्जाम्पल देखने वाले हैं वो हम देखेंगे ओसाका का। ओसाका कहां पे है? तो ओसाका जापान में है। क्लियर? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में वो पढ़ने वाले हैं। यहां तक किसी को किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.